Praise the Lord. आज हम निकालेंगे यशायाह और उसका 24, एक से लेके तीन आयत पढ़ें।
सुनो, यहोवा पृथ्वी को निर्जन और सुनसान करने पर है, वह उसको उलटकर उसके रहने वालों को तीतर भीतर करेगा। और जैसी याजमान की वैसी याजक की, जैसे दास की वैसी दास स्वामी की, जैसी दासी की वैसे स्वामिनी की, जैसे ले-, लेने वाले की वैसे बेचने वाले की, जैसी उधार करने वाले की वैसी उधार लेने वाले की, जैसी ब्याज लेने वाले की वैसी ब्याज देने वाले की, सबों की एक ही दशा होगी। पृथ्वी शून्य और उजाड़ हो जाएगी, क्योंकि यहोवा ही ने यह कहा है।
कितना भारी वचन है। पृथ्वी शून्य और उजाड़ हो जाएगी, शून्य, कुछ नहीं रहेगा और वापस उजाड़। जब सृष्टि की संरचना की गई थी तब लिखा है, वचन कहता है उत्पत्ति के अंदर कि बेडोल थी पृथ्वी, परमेश्वर ने उसको आकार दिया और फिर दिन बनाया, रात बनाई, पृथ्वी के ऊपर वनस्पति उगाई, पूरा एक खूबसूरती दी, पूरी प्रकृति बनाई और फिर सबसे आखिरी में मनुष्य बनाया। ये चीज दर्शाती है कि जो कुछ भी बनाया वो किसके लिए बनाया? हम मनुष्यों के लिए बनाया। ठीक है, अब जब हम हमारे लिए बनाया, सब कुछ बनाया, तो ये वचन क्या कहता है कि पृथ्वी शून्य और उजाड़ हो जाएगी, क्योंकि यहोवा ही ने ये कहा है। यशायाह भविष्यवक्ता हो या कोई और भविष्यवक्ता जो सच्चा परमेश्वर का भविष्यवक्ता है, इनको जो जिम्मेदारी दी गई थी प्रजा से कहने की, परमेश्वर ने जो वचन इनको कहते थे वैसी की वैसी भविष्यवाणी वो करते थे, कुछ मिलावट नहीं था। और यही प्रभु चाहता है आज भी हमसे। बोलता है कि जो बोला प्रभु ने वैसा का वैसा मैंने तुम्हें कह दिया। बोला इसमें कुछ भी बदलाव नहीं है, क्योंकि परमेश्वर यहोवा का यही वचन है, उसके मुख से निकला है। और ये चीज तुम ध्यान रखना कि ये पृथ्वी शून्य हो जाएगी, उजाड़ हो जाएगी। सब कुछ था मनुष्य के लिए और इसी मनुष्य के पापों के द्वारा सब कुछ नाश हो जाएगा। यह है बात।
एक बच्चा होता है ना घर के अंदर, माँ बाप उसके लिए सब कुछ करते हैं, सब कुछ। उसको अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनाते हैं, उसको अच्छे से अच्छा खाना खिलाते हैं। बच्चा बड़ा होता है, उसको घर बना के देते हैं। मेरा बच्चा कहाँ रहेगा, शादी के बाद इसको घर बना के देते हैं। सब कुछ बना दिया, सब कुछ दे दिया। उसके बाद में खुद की बेवकूफ़ी से वो अपना घर भी बुगा-, बिगाड़ देता है, तलाक भी ले लेता है, कर्जा कर लेता है और घर भी बेच देता है, सब खत्म कर देता है। वही चीज है ये। उस परमेश्वर ने, हमारे परमेश्वर पिता परमेश्वर ने क्या करा, हमसे बेहद प्रेम रखा और हमारे लिए सब कुछ दिया। और हमने हमारी बेवकूफ़ी से, नादानी से हमने क्या करा, पाप और पाप और पाप और पाप बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए। और परमेश्वर की नज़र में परमेश्वर पाप नहीं देख सकता, वो इतना पवित्र है। सबसे पहला पृथ्वी को जो गंदा कर दिया बोल लो, या फिर पृथ्वी को अपवित्र करा, वो करा था केन ने, हाबिल को मार के। उत्पत्ति चार उसका नौ से पढ़े। हम्म।
तब यहोवा ने कैन से पूछा, तेरा भाई हा-, हाबिल कहाँ है? उसने कहा, मालूम नहीं, क्या मैं अपने भाई का रखवाला हूँ? उसने
ठीक है, क्या बोला? पहले पूछा उससे, तेरा भाई हाबिल कहाँ है? क्या बोलता है केन? क्या मैं मेरे भाई का रखवाला हूं? मुझे क्या पता, दो भाई हैं, माता पिता, और मैं समझता हूं आसपास कोई भी नहीं है। उसी के साथ खेलता होगा, उसी के साथ बात करता होगा, उसी के साथ समय बिताता होगा। पर जब उससे पूछा गया तो क्या बोलता है, मैं क्या जानूं, मुझे क्या मालूम। फिर आगे यहां पर आप पढ़ें, अ, ग्यारहवीं आयत,
इसलिए अब भूमि जिसने तेरे भाई का लहू तेरे हाथ से पीने के लिए अपना मुँह खोला है, उसकी ओर से तू शापित है।
भूमि की ओर से अब ये शापित हो गया। उस भूमि ने अपना मुंह खोला लहू पीने के लिए, लिखा है ना, बोला तेरे भाई, इसलिए अब भूमि जिसने तेरे भाई का लहू तेरे हाथ से पीने के लिए अपना मुंह खोला है, उसकी ओर से तू शापित है। चाहे तो भूमि पर खेती करे तो भी उसकी पूरी उपज फिर तुझे ना मिलेगी और ना, और तू पृथ्वी पर भटकने वाला और भगोड़ा होगा। श्राप दे दिया। उस भूमि की तरफ से भी श्राप था कि तू कुछ भी उगाएगा पूरा प्रतिफल नहीं मिलेगा। पर उस भूमि ने पिया उस खून को।
आज वही भूमि उजाड़ हो गई। अभी हुई नहीं पूरी तरह से, पर उसका वचन कहता है हो जाएगी। ये परमेश्वर का न्याय का दिन है। परमेश्वर का न्याय सटीक है और वो न्याय के समय में क्या करेगा वो चीज ये दर्शाता है यशायाह के अंदर। क्या बोलता है 24 में कि सुनो, यहोवा पृथ्वी को निर्जन और सुनसान करने पर है। निर्जन, एक जन नहीं होगा इसके अंदर, और सुनसान कर देगा। बोला अब सचेत हो जाओ कि तुम जो हो मरने वाले हो। जब इंसान खत्म होगा तभी तो निर्जन होगा। सदोम और अमोरा को खत्म कर दिया था, नाश कर दिया था। एक व्यक्ति ने बसता आज तक सदोम और अमोरा का है ये इतिहास। और आज भी वहां पर कोई वनस्पति नहीं उगती और ना ही कोई व्यक्ति वहां रह सकता है। इतना ज्यादा गंधक उस मिट्टी में पाया जाता है। आज भी उस मिट्टी को उठाकर अगर आप आग लगाओगे तो उस मिट्टी में आग लग जाती है, कोई वनस्पति नहीं उगती। अब सोचिए, जो एक तराई थी, जो सब कुछ अच्छा से अच्छा वहां पर था, पूर्ण रूप से फलवंत पेड़ थे, पानी था, सब कुछ था, उसी को देख के तो लूत भागा था कि ये मैं ले लेता हूं। अब्राम तू जा जंगल में, तू बांज वृक्ष के पास जा, तू रेती में घूमता रहे, मुझे तो अच्छा भाग चाहिए। उस स्वार्थ से लूत गया और हुआ क्या, उनके पाप के द्वारा वो पूरा का पूरा नगर नाश कर दिया गया। ये चेतावनी थी कि तुम्हारा पाप पड़ेगा तो वो पृथ्वी उस पाप को नहीं सह सकती, मैं भस्म कर दूंगा उसको, खत्म कर दूंगा हम उसको। आज पूरी पृथ्वी के ऊपर पाप बढ़ गया। आज सदोम और अमोरा की तरह की स्थिति पूरी पृथ्वी के अंदर है। आजकल के यूथ बिल्कुल अलग सोचने लग गए हैं। उनके जीवन की शैली ऐसी बना ली है कि उनको पाप पाप नहीं लगता। उनको लगता है कि ये मॉडर्नाइजेशन है और हमारे जो पिता हैं, हमारी जो माता है, वो पुराने ज़माने की है, इसीलिए हमको समझ नहीं पा रहे। किस तरह से शैतान भटकाता है सोचिए आप। हम उनको अच्छी शिक्षा दे रहे हैं और वो हमें पुराने विचारों के कहकर हमारा मजाक बनाते हैं। ये शैतान ने भर दिया उनके दिमाग में कि तुम तुम्हारे जीवन को तुम्हारी तरह से जियो, कोई नहीं रोकेगा तुम्हें। और वहीं पर एक बच्चा, एक टीनेजर गलती करता है। माँ बाप को बेवकूफ बोलना बहुत आसान है उस टीनेजर के लिए जो परमेश्वर का भय नहीं मानता। पर यदि परमेश्वर का भय मानने वाला एक सच्चा बच्चा है तो अपने माँ बाप का भी आदर करेगा।
ये एक चिन्ह है कि आपका बच्चा परमेश्वर के मार्ग में चल रहा है या नहीं चल रहा। यदि माँ बाप का आदर करता है, सम्मान करता है और माँ बाप से ऊंची आवाज में बात नहीं करता, मान लीजिए परमेश्वर का भय उसके जीवन में है। और जब परमेश्वर का भय उसके जीवन में है तो ऑटोमेटिक वो अपने पाप, अपने आप को पाप से बचाएगा। यहां पर बोलता है सब कुछ निर्जन कर दूंगा, सुनसान कर दूंगा, और क्या करूंगा मैं, उलट कर उसके रहने वालों को तीतर बितर कर दूंगा। भाग जाएंगे सब, इधर उधर इधर उधर अपने आप को बचाएंगे। सोचिए कितना भयानक दृश्य होगा ये। आज हम बैठकर आराम से परमेश्वर की आराधना कर रहे हैं, उसके वचन में से सीख रहे हैं, bible study कर रहे हैं, हम सब मसीह हैं। और एक समय ऐसा आएगा कि कोई हमें यहाँ पर सुसमाचार सुनाने नहीं देगा और हमको यहाँ पर बैठ के सुनने नहीं देगा। ऐसे समय में भागना पड़ेगा, वो अवस्था है ये। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वो देखा YouTube के अंदर, कहीं चर्च, ऐसे ही चर्च, उसके अंदर लोग बाग बैठ के प्रचार सुन रहे थे। इतने में क्रिस्त विरोधी लोग जो मसीह से चिढ़ते हैं, ऐसे लोग आ गए और सब लोगों ने क्या करा, उनकी bible छीन ली हाथ से। और फिर बोलते हैं ये क्यों पढ़ रहे हो, जबकि हमारा संविधान हमें अधिकार देता है, संवैधानिक अधिकार है हमारे पास कि हम हमारे सुसमाचार को न केवल हम बल्कि हर जात वाला अपने सुसमाचार को, अपने ग्रंथ को पब्लिकली शेयर कर सकता है, बांट सकता है। उस संवैधानिक अधिकार के ऊपर वो किस क्रिस्त विरोधी लोग हैं, आ जाते हैं, छीन लेते हैं bible और बदनाम करते हैं उनको, बेइज्जत करते हैं उनको और उनको बाहर निकाल देते हैं। क्यों हो रहा है? क्योंकि उसका वचन कह रहा है, बोला समय आएगा तुम्हें तीतर बीतर कर देंगे, और वो समय चल रहा है। हम सोचते हैं प्रभु ऐसा क्यों हो रहा है, प्रभु ने तो पहले ही लिख रखा है। उस चीज को हम भूल जाते हैं। बोला उसके बाद क्या होगा, और वो भी देख लो तुम कि जैसे यजमान की वैसे ही याजक की, मतलब अगुए की भी और जो प्रजा है उसकी भी एक सी दशा कर दूंगा। अब हमारे दिमाग में आता है कि सबकी एक जैसी दशा हो जाएगी तो फिर प्रभु के पीछे चलने का फायदा क्या हुआ? नहीं आता आप लोग के दिमाग में? हम्म, हाँ भाई, मैं तो मनुष्य की तरह से सोचता हूं कि आज मैं परमेश्वर का वचन सुन रहा हूं, उसके वचन को बांट रहा हूं, परमेश्वर के पीछे चल रहा हूं, ईमानदारी से पाप से बच रहा हूं, उसके बाद भी यदि मेरी दशा उसी पापी के जैसी हो जाएगी तो फिर परमेश्वर के पीछे चलने का फायदा क्या?
सोचा आपने कभी? नहीं सोचा? यहां पर लिखा है ना, bible, bible कह रही है, मैं नहीं कह रहा। क्या बोलते हैं? जैसी यजमान की वैसे ही याजक की, जैसे दास की वैसे स्वामी की, जैसी दासी की वैसी स्वामिनी की, जैसे लेने वाले की वैसे देने वाले की, जैसे ब्याज लेने वाले की वैसे देने वाले की, और उधार लेने वाले की उधार देने वाले की, सबों की एक ही दशा, सबों की एक ही दशा होगी। अब ये कौन सी दशा है? प्रकाशित वाक्य निकालें। प्रकाशित वाक्य छठा अध्याय नवी आयत पढ़ें।
जब उसने पांचवी मुहर खोली तो मैंने वेदी के नीचे उन, उनके प्राणों को देखा जो परमेश्वर के वचन के कारण और उस गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी वध किए गए थे।
धन्यवाद। ये वो लोग हैं जिनकी दशा एक सी है। अरे उन दुष्टों को भी मारा गया तलवार से, इन धर्मियों को भी मारा गया तलवार से। दशा एक सी है। क्या बोलता है यहां पर? जब उसने पांचवी मोहर खोली तो मैंने वेदी के नीचे उनके प्राणों को देखा जो परमेश्वर के वचन के कारण और उसकी गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी वध किए गए हैं। वध किए गए हैं। ये लोगों को भी मारा गया और जो अन्य जाति थे, जो परमेश्वर से दूर थे, उनको भी मारा जाएगा। फर्क क्या है मालूम है आपको? सबसे बड़ा, हमारा विश्वास योग्य होकर परमेश्वर के पीछे चलने का सबसे बड़ा प्रतिफल यह है कि जब हम जी उठेंगे स्वर्ग राज्य में जाएंगे। अरे मरना सबको है, दशा सिर्फ शरीर की कर सकते हैं। जब हम शरीर से वापस जी उठेंगे प्रभु हमारी दशा बदल देगा। फिर वैसी दशा नहीं रहेगी जैसी उनकी है। उनको प्रभु क्या करेगा मालूम है? इकट्ठा करेगा नरक में डालने के लिए। क्योंकि प्रभु यीशु मसीह का वचन क्या कहता है कि खेत में से पहले जंगली पौधों को उखाड़ लो और उसके गट्ठर बांध लो ताकि आग में डाले जाएं, और फिर पूरा का पूरा जो मेरा है उसको क्या करना, मेरे खलियान में रख देना। दशा एक सी है, दोनों पे हंसिया चलेगा।
दोनों पे चलेगा ना आसिया? उस जंगली पे भी चलेगा और उस गेहूँ पे भी चलेगा। पर प्रतिफल देखिए आप, एक को आग मिल रही है और एक को स्वर्ग राज्य। ये उस दशा की बात कर रहे हैं। मृत्यु सबको आनी है, लेने वाले को भी आनी है, देने वाले को भी आनी है, स्वामी को भी आनी है और दास को भी आनी है, सबको आनी है मृत्यु। मृत्यु की दशा एक है, पर उसके बाद जो परमेश्वर के साथ चलते थे, उस पे विश्वास करते थे, अपने आप को पाप से बचा के रखते थे, उन लोगों को स्वर्ग राज्य देगा। ये न्याय का समय है। यहां हम बोल सकते हैं कि प्रभु तेरी महिमा हो, और तेरे पीछे चलने से जो मुझे प्रतिफल मिलता है वो कहीं नहीं मिलेगा। यह है प्रभु का न्याय। लगता सबको है कि अरे इनका जीवता परमेश्वर है तो भी इनको नहीं बचा रहा। प्रभु यीशु मसीह से नहीं बोला था यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो सलीब से उतारा, आ सकता था। जब प्रभु यीशु मसीह का अनादर करते से मैं बाज नहीं आया तो हम क्या हैं? अरे पाप के पुतले हैं हम। उसके बाद यदि कोई हमारा मजाक बनाता है, हमारा अनादर करता है, कोई बड़ी बात नहीं है। वो पवित्र परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह एक अंश पाप नहीं था, सौ प्रतिशत परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार चला और परमेश्वर की आज्ञा को पालन किया और अपने आप को हम लोगों के लिए बलिदान कर दिया और चढ़ गया सलीब पर और अपने आप को उसने मृत्यु आने दी। पूरे जगत का पाप लिया। जैसे ही जगत का पाप लिया उसने, मृत्यु उसके ऊपर हावी हो गई, क्योंकि वचन कहता है कि पाप की मजदूरी मृत्यु है। जब तक जगत का पाप नहीं लिया था, मृत्यु उसके पास नहीं आई। ये चीज दर्शाती है कि उसने हमारे पाप ले लिए। कोई ये नहीं कह सकता कि मेरे पाप नहीं लिए। उसकी मृत्यु दर्शाती है कि उसने पापों का बोझ उठाया, पर वो पवित्र इतना था कि उस मृत्यु को हराकर तीसरे दिन जी उठा। यह है परमेश्वर की सामर्थ्य। हमें मार तो देंगे, ठीक है, एक सी दशा है, धर्मी भी मरता है और अधर्मी भी मरता है, मरेंगे सब, पर उसके बाद प्रभु हमको न्याय में लेके जब आएगा तब हमको बोलेगा तू मेरा पवित्र और तू मेरा विश्वास योग्य दास है, तुझे स्वर्ग राज्य दूँगा। और ये जो जंगली बीज से उपजे हुए पौधे हैं, इनको गट्ठर बाँध के रख लो, आग में डालूँगा। अब ये चीज दर्शाती है कि शैतान हारेगा। फसल होती है ना, फसल हमने सब दे देखी है, खेत भरा हुआ है, जंगली कितने होते हैं पौधे उसके अंदर? थोड़े से।
अगर ये मान लो आप सौ बोरी गेहूँ निकल रही है तो जंगली मैं समझता हूँ खींच के आधा बोरी निकलेगा, इतना ही रहता है। ये चीज दर्शाती है कि शैतान कितनी बुरी तरह से हारेगा। वो समय आएगा जब सब लोग उसको अंगीकार करेंगे, सब लोग मानेंगे कि हाँ प्रभु यीशु मसीह ही सच्चा खुदा है, क्योंकि उसका वचन बोलता है हर एक मेरे अपनी जीभ से मेरा अंगीकार करेगा और हर एक घुटना मेरे सामने टिकेगा, और जो कुछ लिखा है bible में सब कुछ पूरा होना तय है। इसलिए बोलता है कि तुम्हारी क्या होगी, एक सी दशा होगी, घबरा मत जाना, डर मत जाना, और उनकी दशा देखकर अपने आप को बदल मत लेना। कई होते हैं, कई मैंने कानों से सुना है, और वो यही बोलते हैं, अरे ये प्रभु का दास था, इसको इतनी बेकदरी से मारा, क्या फायदा प्रभु का दास होने में, ये प्रभु का दास था, ये बीमारी से मर गया, क्या फायदा प्रभु का दास होने में। अरे हम फायदा और नुकसान यदि ढूंढते हैं प्रभु के पीछे आने से तो फिर हम मसीह नहीं हैं। फायदा और नुकसान नहीं है, हम उसकी सच्चाई के जानकर उसके पीछे हैं कि प्रभु तू सच्चा है, मैं तेरे पीछे आऊँ या ना आऊँ, तू सच्चा रहेगा। अब उसकी दया है कि हमें उस स्वर्ग राज्य में बुलाता है। हम पीछे आकर एहसान कर कर नहीं, नहीं पा सकते स्वर्ग राज्य, क्योंकि उसके चेले भी उसको छोड़ के गए थे प्रभु यीशु मसीह को। एक बात से फरीसियों की परंपरा मानते थे वो चेले, और प्रभु यीशु मसीह की कुछ बातों से उनको ठेस लगी और वो छोड़ के चले गए। तब प्रभु यीशु मसीह बोलता है उन बारहों से, क्या तुम भी जाना चाहते हो? और वो क्या जवाब देते हैं पतरस, कि प्रभु अनंत जीवन की बातें तेरे पास है। आज हम छोड़ के जा सकते हैं, पर अनंत जीवन की बात नहीं है किसी के पास, आना यहीं पड़ेगा। आगे पढ़ें इसको, यशायाह चौबीस चौथी आयत,
पृथ्वी विलाप करेगी और मुरझाएगी, जगत कुम्हलाएगा और मुरझा जाएगा, पृथ्वी के महान लोग भी कुम्हला जाएँगे।
पांचवी पढ़ें।
पृथ्वी अपने रहने वाले के कारण अशुद्ध हो गई है, क्योंकि उन्होंने व्यवस्था का उल्लंघन किया और विधि को पलट डाला और सनातन वचा, वाचा को तोड़ दिया है।
धन्यवाद। पृथ्वी विलाप करेगी, मुरझाएगी, जगत कुंभलाएगा, मुरझा जाएगा। पृथ्वी के महान लोग भी कुम्हला जाएँगे और पृथ्वी अपने रहने वालों के कारण अशुद्ध हो गई है। यह है सबसे बड़ा रीजन इस पृथ्वी के नाश होने का।
आज भी मौका है हमारे पास, हम सब यदि सिर्फ खुद को बदल लें, हम दूसरों को ना बदलें, सिर्फ खुद को बदल लें, अपने जीवन के पापों को हम ये प्रण ले लें कि प्रभु मैं मेरे पाप तेरे सामने लेके आता हूं, आज के बाद मेरे मुंह से झूठ नहीं निकलेगा, मेरे मुंह से अपशब्द नहीं निकलेंगे, मेरे मुंह से सिर्फ तेरा आदर होगा और मैं सिर्फ और सिर्फ तेरे पीछे चलना चाहता हूं। सिर्फ अपने आप को बदल लें, दुनिया बदल जाएगी। पर मनुष्य चाहता क्या है मालूम है? तू बदल, मैं तो सही चल रहा हूं। वहां पर दिक्कत आती है। यहां पर क्या बोल रहा है? पृथ्वी के महान लोग कुमला गए, जो बड़े थे, जो तेरे पीछे थे, वो भी कुमला गए। और क्यों हुआ ये? अशुद्ध हो गई है इसीलिए, क्योंकि मेरा न्याय प्रभु अनर्थ होते हुए, अन्याय होते हुए नहीं देख पाता। मुख फेर लिया था उसने जब प्रभु यीशु मसीह सलीब पे था और पापों का बोझ उठा रहा था। हो गया था अंधेरा तीसरे पहर में। उस ये बताता है कि परमेश्वर ने मुख फेर लिया था, देख नहीं पाता वो, वो इतना पवित्र है, इसलिए मुख फेर लेता है। बोला अशुद्ध कर दी तुमने इस पृथ्वी को, जो पृथ्वी मैंने तुम्हें दी थी आशीषित करके, ताकि तुम फलो फूलो, मैंने तुम्हें आशीष भी दी थी और उस आशीष का तुमने गलत फायदा उठाया। सब कुछ दिया मैंने तुम्हें और तुमने मेरा अनादर कर दिया। ये उसी नाशुक्रे बच्चे के समान है जो माँ बाप सब कुछ करते हैं उसके लिए, घर बनाते हैं, गाड़ी देते हैं, बंगला देते हैं और उसके बाद शादी कराते हैं, और जैसे ही बाप बूढ़ा हो जाता है वही बच्चा अपने बाप को लेके वृद्धाश्रम में दे देता है। उसी बच्चे के समान है। लेते समय मेरा पिता बहुत अच्छा, और जब पिता को संभालने की बारी आई, उसके आदर करने की बारी आई, वहीं पिता का हाथ छोड़ दिया। इसीलिए प्रभु कहता है अपने वचन में कि अपने पिता को सर का मुकुट और मां को कंठमाला समझो, शोभा है तुम्हारी। तुम्हारे पिता से तुम्हारा सम्मान होता है और तुम्हारी मां से शोभा बढ़ती है तुम्हारी। कंठमाला है वो। होते हैं ना राजा बड़े बड़े चेन पहनते हैं, उससे दिखती है कि उनकी कितनी ग्रेस है, कितनी शक्ति, महिमा है उनकी। इतनी बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी माला पहनते हैं। दिखाते हैं ना हम लोग कि हम रईस हैं, पैसे वाले हैं, मोटी मोटी माला पहन के। माँ का आदर करो, अपने आप दुनिया देख लेगी। ये चीज सिखाती है प्रभु। क्यों? वो जानता है यदि तूने माँ बाप का आदर कर दिया तो ऑटोमेटिक तू मेरा आदर करना सीख जाएगा। बोला जिसने तुझे पैदा करा है तू उसका आदर नहीं करता तो मेरा सम्मान क्या करेगा?
इसलिए बोलता है यहाँ पर ये पृथ्वी क्या हो गई? अशुद्ध हो गई है, और क्योंकि उन्होंने व्यवस्था का उल्लंघन किया। जो व्यवस्था मैंने उनको अनुशासित रखने के लिए दी थी, डिसिप्लिन में रखने के लिए दी थी, उसका उल्लंघन वो करते गए, अपनी इच्छा से उनके नियमों को तोड़ते गए, जैसे बच्चे करते हैं। मुझे याद है जब मैं छोटा था, शायद नवीं दसवीं में होऊंगा, मेरे पिता का नियम था हर सोमवार घरों में जाना, प्रेयर करना। दोपहर में जाते थे, रात में दस बजे ग्यारह बजे आते थे। पूरे दिन साइकिल चला के मेरी मम्मी पीछे बैठती थी और पूरे दिन घूमना है। और मेरी बहनें ऑफिस में जाती थी, मेरा भाई काम पे जाता था, घर पूरा खाली, मैं अकेला। वही टाइम शैतान पकड़ता था मुझे, दोस्तों को बुलाना, कभी क्या बना रहे हैं खा रहे हैं, कभी क्या मस्ती कर रहे हैं, घर अकेला। ये चीज करते हैं हम। जैसे ही प्रभु से दूर जाते हैं, मनमानी करने लग जाते हैं, वो काम करने लग जाते हैं जो आज्ञा का उल्लंघन है। ये बोल रहा है तुमने करा ऐसा, मेरी इच्छा नहीं थी इस पृथ्वी को नाश करने की, मुझे खत्म नहीं करना था। अरे मैंने तो बनाया था तुम्हारे लिए, ये बेडोल पड़ी थी, इसको नाश करना होता तो मैं इसको बनाता क्यों? ये तो पहले ही ऐसी थी जिसके अंदर कोई नहीं रह सकता था, पर मैंने तुम्हारे लिए बनाया, तुमको दिया सब कुछ, और तुमने क्या कर दिया, इसको अशुद्ध कर दिया। अब मुझे इसको वापस वैसा ही करना पड़ेगा, खत्म कर दूँगा मैं इसको, क्योंकि तुमने उस आज्ञा का उल्लंघन किया है। और उस समय हमें ऐसा लगता है जब हम आज्ञा को उल्लंघन करते हैं कि हम सब सही कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि दिल की इच्छाएँ पूरी कर रहे हैं हम। बाद में समझ में आता है कि प-, पिता की आज्ञा का मानना जीवित, जीवित रहने के बराबर है, आशीषित रहने के बराबर है। और क्या बोला लास्ट में उसने? विधि को उलट डाला और सनातन वाचा तोड़ दिया। जो वाचा मैंने तुमसे बांधी थी सनातन, जो सालों से चली आ रही है, जब से पृथ्वी बनी है तब से, जब से मैंने इंसान बनाया तब से, वो वाचा जो मैंने तुम्हें दी थी, वो वाचा तुमने क्या करा? तोड़ दिया। क्या दुख प्रकट हो रहा है प्रभु का इन आयतों से, सोचिए आप। बोला सब कुछ दिया मैंने और तुमने क्या करा? तोड़ दिया उसको। प्रभु सिखा रहा है कि आज भी यदि हो सके तो मान लो, उस चीज को मान लो, मैं तुम्हें माफ कर दूँगा। सभोपदेशक निकाले और उसका बारह का चौदह,
क्योंकि परमेश्वर सब कामों और सब गुप्त बातों का, चाहे वह भली हो या बुरी, न्याय करेगा।
ये है न्याय, क्योंकि परमेश्वर सब बातों का, चाहे भली हो या बुरी, और सब गुप्त बातों का और कामों का, अच्छी करी हो बुरी करी हो, याद रखना न्याय करेगा। न्याय के समय दशा तो एक सी होगी, पर प्रतिफल अलग-अलग होगा। मृत्यु तो मिलेगी, पर मृत्यु के बाद हमें स्वर्ग राज्य जाना है या हमारे गट्ठर बांध के अलग कर रखा है, न्याय का दिन बताएगा। परमेश्वर सिखाता है हमें इस वचनों के द्वारा किस तरह से जीवन को जीना चाहिए। बहुत आसान होता है अपनी मन की मर्जी करना, बहुत आसान। उसका प्रतिफल हम भूल जाते हैं, और वो प्रतिफल कई बार बहुत कड़वा होता है, इंसान का जीवन खराब हो जाता है। इसलिए प्रभु आज के वचन से सिखाता है हमें, ये पृथ्वी जिसको मैंने बनाया है, इसको नाश कर सकता हूं मैं, जो इतनी बड़ी संरचना है, पूरा ब्रह्मांड जो मैंने बनाया तुम्हारे लिए, सब नाश कर सकता हूं मैं, पर तुम क्या हो मेरे सामने? उसके बावजूद भी मैंने सबसे ज़्यादा प्रेम तुमसे किया, इस प्रकृति से नहीं करा, इस बड़े-बड़े तारागण से नहीं करा, ना सूर्य से करा, ना चंद्रमा से किया, ना पृथ्वी से किया। बोला मैंने प्रेम तुमसे किया, क्योंकि मैंने सब कुछ तुम्हारे लिए बनाया और तुमने इसको अशुद्ध कर दिया। बोला मैं सब बातों का न्याय करूंगा, ध्यान रखना। जीवन जी लेना अलग बात है और जीवन परमेश्वर के हिसाब से जीना अलग बात है। जीते सब हैं, पर क्या हम खुद की इच्छा से जी रहे हैं या उसकी इच्छा हमारे जीवन में पूरी हो रही है? सोचने वाली बात है। यदि खुद की इच्छा से जी रहे हैं तो याद रखना न्याय करेगा। यदि उसकी इच्छा हमारे जीवन से पूरी हो रही है, न्याय तो करेगा, पर उस न्याय के अंदर हमें दंड नहीं मिलेगा, प्रतिफल मिलेगा स्वर्ग राज्य। जितने भी परमेश्वर के दास थे और दास हैं, वो इस बात को जानते हैं।
कि जीवन उसकी इच्छा से जिए। और सिखाते हैं कि यदि जीवन के अंदर प्रतिफल चाहिए, यदि वो स्वर्ग राज्य चाहिए जिसकी हम तैयारी कर रहे हैं, जिसकी हम पूर्ण रूप से इंतज़ार कर रहे हैं, तो जीवन उसकी इच्छा से जीना है। मिस्र के देश से निकाल कर इसराइलियों को चालीस साल भटकाता रहा, भटकाता रहा, भटकाता रहा। उसका रीज़न क्या था मालूम है? उनके अधर्म, उनकी अविश्वास योग्यता, उनका कहना ना मानना, उनका बार बार हट करना। उस आशीष से चालीस साल दूर कर दिया उनको। वो लोग नहीं जा पाए जिन लोगों को ने वो सपना देखा था जाने का। सोचिए कितना बड़ा एक दुख की बात है। आज मैं सपना देख रहा हूं कि मैं एक आशीषित जगह जाऊंगा और मेरे हट के कारण, मेरे अविश्वास के कारण मैं नहीं जा पा रहा, पर परमेश्वर अपनी वाचा दे चुका था, इसलिए मेरे बच्चे को लेके गया बाद में। पर देना तो मुझे चाहता था कि तुझे दूंगा कनान देश। चालीस दिन के सफर को चालीस साल कर दिया। जाना दिल्ली है, पहुंचा दिया मुंबई। मुंबई से पहुंच गए चेन्नई, चेन्नई से पहुंच गए श्रीलंका, मालदीव, घूम रहे हैं। जाना कहाँ है? दिल्ली। ये कर दिया। बोला भटका दूंगा, मंजिल तक नहीं पहुंच पाओगे यदि तुमने मेरा इनकार किया तो। सिखाता है बार बार कि आशीष चाहिए, विश्वास करें। विश्वास करोगे तो वो आशीष पाओगे जो तुम्हारी परिस्थिति के बाहर है, सोच ही नहीं सकते तुम, पर विश्वास जरूरी है। आज के वचन से हम यही सीखते हैं। बोला दशा भले एक सी हो, पर जो प्रतिफल मिलेगा वो एक सा नहीं मिलेगा। मृत्यु सबको आनी है, पर उस प्रतिफल का इंतजार करें जो प्रभु हमें देना चाहता है। वहां पता लगेगा कि हम सच में वो गेहूं थे या वो गट्ठर थे। क्योंकि वचन कहता है हर एक बात का, भले बुरी हो भली हो गुप्त हो, सबका न्याय प्रभु करेगा। आज के वचन से प्रभु हमें यही सिखाता है। आइए प्रार्थना करें। हे हमारे प्रभु, आपका बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं आज के एक उत्तम वचन के लिए जो आपने हमें दिया। ईश्वर, न्याय का दिन आना तय है मेरे प्रभु, और हमारे जीवन को आप परखते हैं बार बार, इसलिए आपका धन्यवाद ईश्वर। बार बार मेरे प्रभु आज आप, आप हमारे जीवन के अंदर प्रेरणा देते हैं, बार बार हमें आपकी आत्मा के द्वारा प्रेरित करते हैं मेरे प्रभु कि हम आपकी नज़दीकी में बढ़ें।
सारी आदर महिमा आपको देते हैं मेरे प्रभु। सच में मेरे प्रभु, कई बार हम आपसे दूर चले जाते हैं, पर आपका आत्मा हमें वापस आपके पास लेके आता है। अपनी परेशानियों में उलझ जाते हैं, सांसारिकता में उलझ जाते हैं और सोच में पड़ जाते हैं कि ये काम कैसे होंगे। आप सामर्थ्य प्रभु हैं मेरे प्रभु, आपके पास हम आएँ और सारी अपनी चिंताओं को आप पर डाल दें, यही मेरी प्रार्थना है। यहाँ कलीसिया में बैठे हुए हर एक व्यक्ति को आपके हाथों में सौंपता हूँ। विशेष करके मेरे प्रभु बहन संतोष को आपके हाथों में सौंपता हूँ। उनके बेटे का एक्सीडेंट हुआ, उसके बावजूद भी वो आपका आदर सम्मान करने, आपके भजन गाने इस कलीसिया में आई मेरे प्रभु। पूर्ण रूप से चंगाई देना बेटे को मेरे प्रभु, जल्द से जल्द मेरे प्रभु उनको खड़ा करना ईश्वर। और मेरे प्रभु जो भी समस्या है यदि आर्थिक, तो उसको भी पूरा करना। सारी आदर महिमा आपको देते हैं मेरे प्रभु। हम घटें आप बढ़ें। आज के वचन को हर एक के मन में बोना मेरे प्रभु। हर एक मेरे प्रभु अपने जीवन को एक और बार जांचे और मेरे प्रभु सोचे समझे कि सच में क्या अपने जीवन को अपनी इच्छा के अनुसार चला रहा है या आपकी इच्छा अपने जीवन में पूरी कर रहा है। दोनों में बहुत अंतर है मेरे प्रभु। आप चाहते हैं हमें स्वर्ग राज्य देना। आपका धन्यवाद देता हूँ मेरे प्रभु। सब कुछ आपके हाथों में सौंपता हूँ। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। और अब हमारे परमेश्वर का प्रेम, प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, पवित्र आत्मा की सहभागिता हम में से प्रत्येक विश्वासी के जीवन के अंत तक बनी रहे। आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज़।